दोस्तों, चाँद की सतह पर गया अपना लैंडर विक्रम। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी isro chandryan 3 मिशन के विक्रम लैंडर और pragyanrover को एक बार फिर से जगाने में लगा है। इन्हें इसी महीने स्लीप मोड में भेजा गया था। इन्हें जगाने के लिए यूरोपीय स्पेस एजेंसी का फ्रेंच गुयाना के कोरो में स्थित 15 मीटर एंटीना सिग्नल भेज रहा है। कोरो की ओर से लगातार सिग्नल भेजे गए हैं, लेकिन अभी तक चंद्रयान के लैंडर या फिर रोवर की ओर से कोई भी सिग्नल वापस नहीं भेजा गया है। कोरो अंतरिक्ष केंद्र एक ऐसी फैसिलिटी है जिसका इस्तेमाल यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी और फ्रांसीसी सरकार के उपग्रहों को अंतरिक्ष में लॉन्च करने के लिए किया जाता है। फ्रांस की सरकार ने 1964 में यहां से उपग्रह की लॉन्चिंग शुरू की थी। 1975 में यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी के गठन के बाद इसे उसके साथ साझा करने की पेशकश की गई। यूरोपीय स्पेस एजेंसी ISA हर साल इसके बजट में दो तिहाई योगदान देता है। इसका इस्तेमाल अमेरिका, जापान, कनाडा और भारत, ब्राजील समेत दूसरे देश भी करते हैं। दुनिया की कई दूसरी एयर लॉन्च साइट की तरह कोरो भूमध्य रेखा के पास है। ESA का कहना है कि इसका अक्षांश 5 डिग्री 3 मिनट उत्तर में है। यूरोपीय स्पेस एजेंसी कहना है कि यह उन मिशनों को लॉन्च करने के लिए एक अच्छा स्थान बनता है जो भूमध्य रेखा पर या उसके पास संचालित होंगे। इससे ईंधन और धन की बचत होती है। फ्रेंच गियाना एक हल्की आबादी वाला देश है। देश का 90% हिस्सा मानव बस्तियों की जगह-जगह जंगलों से घिरा हुआ है। यह ऐसे इलाके में है जो भूकंप या तूफान से ग्रस्त नहीं है।